Hello all, my name is Krish Naik and welcome to Krish Naik Hindi YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Generative AI के बारे में। आई होप आप लोग अब चैट जीपीटी को यूज़ कर चुके हैं, गूगल बार्ड से आप बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ चुके हैं। आई होप आप, आप उनका कैपेबिलिटी जानते होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली कोई भी असाइनमेंट हो, कुछ भी कोड पूछना हो, आपको वहाँ से आंसर्स डेफिनेटली मिल रहा है। बट बहुत सारे लोगों के दिमाग में बहुत सारा कन्फ्यूजन है, क्योंकि जब भी मैं Generative AI के बारे में बात करता हूँ तो ऑब्वियसली वो लोग सोचते हैं चैट जीपीटी मॉडल्स, राइट, जैसे जीपीटी 3.5 या गूगल बार्ड में जो मॉडल्स यूज़ होता है, जैसे पाम 2 हो गया, ठीक है, उससे पहले लामडा यूज़ होता था, बहुत सारे अलग अलग मॉडल्स यूज़ होते थे। अब इस वीडियो में आपको मैं बहुत ही प्रिसाइज डेफिनेशन, सिंपल एग्जाम्पल के साथ बताना चाहता हूं कि Generative AI क्या है, क्योंकि Generative AI को अचीव करने के लिए, ठीक है, ये सारे मॉडल्स बनाया गया है। मैं आपको बहुत ही सरल भाषा में समझाऊंगा, यहाँ पे मैं कोई लिखने वाला नहीं हूँ, मैं बहुत ही सिंपल डेफिनेशन के साथ, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल के साथ आपको Generative AI के बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, please do make sure that you subscribe the channel, bell notification icon press कर दीजिएगा, क्योंकि जब भी, भी मैं ऐसे नॉलेजेबल videos डालता हूँ, और आपको पता ही है मैं Data Science Hindi में भी डाल रहा हूँ videos, स्पेसिफिक स्पेसिफिक टॉपिक्स, क्योंकि ये सारा जो जो मैं आज बोलने वाला हूँ इस स्पेसिफिक वीडियो में, उनके रिलेटेड भी मैं videos बनाऊँगा, डेडिकेटेड प्लेलिस्ट होगा, काफ़ी ज़्यादा लर्निंग होगा आपके लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब आपको आई होप मशीन लर्निंग तो पता ही होगा, मशीन लर्निंग कहाँ फिट होता है, मशीन लर्निंग से हम लोग क्या कर सकते हैं। दो टाइप के प्रॉब्लम स्टेटमेंट हम लोग डेफिनेटली सॉल्व करते हैं, एक है रिग्रेशन एंड क्लासिफिकेशन। दो टाइप के मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स हैं, आपको वो भी पता है, supervised machine learning algorithm, unsupervised machine learning algorithm. उसके बाद हम जब डीप लर्निंग में जाते हैं ना, डीप लर्निंग में ना दो मेजर टाइप्स होता है, ठीक है। मैं कुछ एनिमेशन नहीं यूज कर रहा हूँ गाइस, बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ मैं बात करूंगा। तो अगर हम डीप लर्निंग का बात करते हैं, उसमें दो टाइप्स के मॉडल्स होते हैं, एक होता है डिस्क्रिमिनेटिव मॉडल्स और एक होता है Generative models. तो अगर आपको डीप लर्निंग आता हो जहां पे आप सॉल्व कर रहे हैं जैसे इमेज क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम या ऑब्जेक्ट डिटेक्शन प्रॉब्लम, या आप प्रॉबेबली एनएलपी के यूज कर सक-, यूज के सॉल्व कर रहे हैं जैसे टेक्स्ट सेंटिमेंट एनालिसिस, आप ये पता लगा रहे हैं वेदर अ रिव्यू और रेस्टोरेंट रिव्यू इज बैड और गुड। जब ऐसे टाइप के प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स जब आप यूज़ करते हैं आपके डीप लर्निंग मॉडल्स के लिए, बेसिकली आप न्यूरल नेटवर्क स्पेसिफिकली यूज़ करते हैं, यहाँ पे अलग-अलग ए एन एन हो सकता है, सी एन एन हो सकता है, आर एन एन हो सकता है, ठीक है, L S T M R N N हो सकता है, bi directional L S T M R N N हो सकता है, या आप प्रॉबेबली ट्रांसफॉर्मर्स यूज़ कर रहे हैं जो आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। क्योंकि अगर मैं बात करूँ ये चैट जीपीटी के जो भी मॉडल्स बनते हैं ना, ये सब ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर से ही स्पेसिफिकली बनते हैं, ठीक है। बर्ट हो गया, यहाँ पे आप स्पेसिफिक कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट सॉल्व कर रहे हैं, तो इस टाइप के मॉडल्स को हम लोग बोलते हैं डिस्क्रिमिनेटिव मॉडल्स, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट टाइप डीप लर्निंग में। जो सेकेंड टाइप है, जो आजकल काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहा है, आजकल बहुत सारे कंपनीज यूज कर रहे हैं, इसको बोलते हैं जनरेटिव मॉडल्स। अब नाम जैसे बोल रहा है generative models, generative models मतलब कुछ जनरेट हो रहा है यहां पे, ठीक है। मैं एक एग्जांपल दूं, लेट्स से दैट ये जनरेटिव मॉडल से हम लोग कैट के बहुत सारे images के साथ ट्रेन करते हैं एक मॉडल, ठीक है। अब जनरेटिव मॉडल का ये एम होता है कि जब भी भी हम लोग नेक्स्ट टाइप का कुछ भी text दे या कुछ भी इनपुट दे उनको, एक नया कैट का इमेज जनरेट कर देना चाहिए, ठीक है, नया कैट का इमेज जनरेट करना चाहिए। तो जब ये नया चीज जनरेट होता है तब हम उसको जनरेटिव मॉडल्स बोलते हैं। एक और एग्जांपल करते हैं, लेट्स से कि एक, एक मैं अगर रियल वर्ल्ड सिनेरियो से एक, एक पर्सन से कंपेयर करूं, लेट्स से कि मैं एक पर्सन हूं, ठीक है, मैं एक आदमी हूं, यहाँ पे मुझे टास्क दिया गया है कि मैं एक स्पेसिफिक 500, 100, मेरे पास हज़ार बुक्स है, लेट्स से नॉट हज़ार, पॉसिबल नहीं होगा, लेट्स से कि मेरे पास 10 बुक है 500-500 पेजेस के एक स्पेसिफिक टॉपिक्स के बारे में, जैसे लेते हैं कैट के बारे में। चलो, तो मैंने वो 10 बुक पढ़ लिया। अब आप मुझे कोई भी क्वेश्चन पूछिए, मैं कैट के बारे में कुछ भी बोल पाऊंगा। तो मैं हो गया generative human model for information regarding to cat. मैं अपने मर्ज मन से, आप मुझे कौन सा भी क्वेश्चन पूछिए, कैट को क्या खाना पसंद है, तो मैं यहाँ पे जनरेट करके आपको एक सेंटेंस दे दूंगा कि कैट को फलाना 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 चीजें पसंद है खाने के लिए। तो ये होता है जनरेटिव मॉडल्स का एग्जाम्पल। तो अगर मैं बात करूं चैट जीपीटी मॉडल्स का, ये चैट जीपीटी जो है ये भी एक generative AI मॉडल है, और इसको, इसमें जो मॉडल यूज होता है जैसे जीपीटी 3.5, जीपीटी 4.0, अब थोड़े दिनों में जीपीटी 5 भी आने वाला है, और वहां पे ये लोग कोशिश करेंगे जब भी हम कोई text दे वो images भी जनरेट कर दे या वीडियो भी जनरेट कर दे, राइट, वीडियो मूविंग कंटेंट भी जनरेट कर दे। अभी हो रहा है, बहुत सारे चीज़ आ रहे हैं, बहुत सारे नए नए टूल्स आ रहे हैं। अभी जो ओपन AI का जो चैट जीपीटी का ए पी आईज है उसके थ्रू भी हम लोग इमेज क्रिएट कर सकते हैं, बट स्टिल और बेटर वर्जन आएगा, और बेटर कैपेबिलिटीज आएगा।
अब ये नहीं है कि जब मैं एलएलएम का बात करूं, देखिए लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स, ठीक है, जो ये जीपीटी 3.5 है, जीपीटी 4.0 है, गूगल बार्ड भी ऐसे टाइप का मॉडल है जहां पे हम लोग स्पेसिफिकली अगर मैं मॉडल का बात करूं उसको बोलते हैं पाम 2, राइट। और गूगल बार्ड भी जैसे चैट जीपीटी का फंक्शनैलिटीज है, गूगल बार्ड भी कर सकता है, राइट। और उसमें एक और एडिशनल फंक्शनैलिटीज है, गूगल सर्च एपीआई से भी यूज करता है कंटेंट निकालने के लिए। मतलब जो भी नया कंटेंट आपको चाहिए, लेट्स से कि मैं आज पूछूं what is today's news, Google Bard आपको दे पाएगा क्योंकि वो कनेक्टेड है गूगल से, गूगल सर्च इंजन से। यही डिफरेंस है चैट जीपीटी और इसमें, राइट। तो आपको ये चीज समझना है कि आप इसको कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं। llm models क्या है? llm models मतलब लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स। जब भी बोलूं मैं लार्ज मॉडल्स, लैंग्वेज तो भूल जाइए, बीच का वर्ड निकाल दीजिए। जब भी मैं लार्ज मॉडल्स के बारे में बोलूं तो लार्ज मॉडल्स मतलब एक ऐसा मॉडल जो ह्यूज अमाउंट ऑफ कंटेंट से ट्रेन हुआ हुआ है, राइट। अब मैं जब बोलूं लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स, इसका मतलब ये एनएलपी स्पेसिफिक यूज केसेस के लिए वर्क करता है। और ये सारे मॉडल्स जब चैट जीपीटी में यूज होता है, जैसे जीपीटी 3.5, जीपीटी 4.0, ये मॉडल्स जो होते हैं ये स्पेसिफिकली आपका चैट कम्युनिकेशन करने में मदद करता है। इसके अंदर तो सारे टास्क कर सकते हैं जो भी एनएलपी के टास्क है, जैसे text summarization, sentiment analysis, language translation, फलाना, बहुत सारे अलग अलग चीज जो एनएलपी टास्क हम लोग बेसिकली करते थे मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग, ये सारी चीज तो है इसमें। बट इसके अलावा चैट बॉट्स बेसिकली जैसे कम्युनिकेट करता है एक ह्यूमन बीइंग से, उस तरीके का कम्युनिकेशन ये चीज ऐड कर चुके हैं चैट जीपीटी में। ये आपको बहुत ही क्लियरली समझना है, राइट। गूगल बार्ड का भी वैसे ही बैकएंड में कौन सा भी मॉडल यूज हो, लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स यूज हो सकता है या दूसरा मॉडल यूज हो सकता है, ऐसे बहुत सारे बतेरे मॉडल है, ठीक है। But at the end of the day आपको ये पता लगाना है कि हम लोग बेसिकली एक ऐसे मॉडल से कम्युनिकेट कर रहे हैं जो काफी ज्यादा चीजों के लिए काफी ज्यादा डेटा पे ट्रेंड है और बहुत सारे टास्क कर सकता है, राइट। तो ये है generative AI, right. Full fledge के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही हाई लेवल व्यू में मैं आपको बता चुका हूं कि Generative AI क्या है। अब ऐसे ही फ्यूचर में जब भी मैं कोई text दूं तो इमेज जनरेट कर पाए या वीडियो फ्रेम जनरेट कर पाए, हम इनको बोलेंगे large image models. Large language models जैसा हुआ लार्ज इमेज मॉडल, जो जो कंप्यूटर विजन में हम लोग टास्क कर सकते हैं, जैसे इमेज जनरेट करना, कंप्यूटर लेट्स से इमेज को ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करना वहां पे, या इमेज से हमको वीडियो कन्वर्ट करना है, इमेज में वॉइस इंटीग्रेट करना है, राइट। इसको हम लोग स्पेसिफिकली बोलेंगे लार्ज इमेज मॉडल्स। और ये चीज़ भी आ रहा है, जब भी आपको images के साथ खेलना है तो डेफिनेटली आप ये सब चीज़ कर पाएंगे। यही है बेसिक डिफरेंस जो डीप लर्निंग में हम लोग डिस्क्रिमिनेटिव मॉडल पे देख रहे थे और जनरेटिव मॉडल्स में अभी हम लोग देख रहे हैं। Generative AI क्यों फ्यूचर है? क्योंकि बहुत सारे कंपनीज अभी जो भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट में फोकस कर रहे हैं ना, ये सब Generative AI से बहुत ही ईजिली फिक्स हो सकता है। और ये चीज़ मैं देख चुका हूँ कि आ, मैं डेफिनेटली प्रेडिक्ट कर सकता हूँ आने वाले दो साल में जितने भी स्टार्टअप्स, बहुत ही अमेजिंग स्टार्टअप्स बनने वाले हैं, वो Generative AI में कोई ना कोई solve business use cases solve करेंगे ही करेंगे। और ये आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। क्या आपको ये चीज़ सीखना चाहिए, Generative AI सीखना चाहिए? मैं बोलूँगा डेफिनेटली सीखना चाहिए, बट उससे पहले आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग चाहिए ही चाहिए मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग का। अगर आप वो सब चीज़ समझते हैं, Generative AI समझना बहुत ही ईजी होगा, क्योंकि जो Generative AI में बहुत सारे मॉडल्स है वो ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर यूज़ करता है। ट्रांसफॉर्मर एक बहुत ही अमेजिंग मॉडल है जो डीप लर्निंग में यूज़ होता है स्पेसिफिकली एनएलपी टास्क के लिए, राइट। एनकोडर डिकोडर्स होता है उसमें। मैंने प्रॉब्ली डिटेल वीडियो बनाया है मेरे krish naik English चैनल में। और जब भी मैं हाइप साइकिल का बात करूं, जैसे AI इवॉल्व हो रहा है, आपको सीखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले छः महीने में जो नए चेंजेस आएंगे ना, अभी जो चीज़ है वो वैल्यू नहीं करेगा, बाद में कुछ और नया चीज़ आएगा, तब आपको वो भी अपडेटेड रहना पड़ेगा। प्रॉब्ली आज जो चीज़ है वो आप फ्यूचर में नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि और ही बेटर चीज़ आता है। और एक खासियत बता दूं ये llm models का, इनका एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा मनी इन्वेस्ट हुआ है इसमें। तो कोई भी कंपनीज फिर से ट्रेन स्क्रैच से ट्रेन नहीं करने की कोशिश करेगी ये सारा मॉडल्स। ये सारा मॉडल्स को यूज़ करके, llm models को यूज़ करके, फाइन ट्यून करके, अपने डेटा के साथ फाइन ट्यून करके वो प्रॉब्लम प्रॉब्लम स्टेटमेंट सॉल्व करने लगेगी। It can be any problem. Text summarization पर मैं एनएलपी का एग्जांपल ले रहा हूँ, टेक्स्ट समराइजेशन पकड़ के कौन सा भी different examples, right, image classification हो या लैंग्वेज ट्रांसलेशन हो या चैटबॉट ही बनाना हो specifically for a specific use case, ये सारा चीज़ फाइन ट्यूनिंग करके हम लोग बेसिकली कर सकते हैं। और ये कैसे पॉसिबल है, कैसे कैसे पॉसिबल है ये, तो इसके लिए आपको बेसिकली ये ओपन AI में परफेक्ट होना पड़ेगा, ठीक है। ओपन AI ये सारा फंक्शनैलिटीज आपको दे चुके हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट दिया हुआ है, एक मैसेज दिया हुआ है, और आपका ओपन AI ये ये चीज़ रिस्पॉन्स देता है। This is very very good. आप कोडिंग से पकड़ के कोई भी नॉर्मल क्वेश्चन आप बेसिकली ओपन AI से पूछ सकते हैं। तो आजकल ये llm models में ये Generative AI खुद से जो मॉडल खुद से जो कंटेंट क्रिएट करता है based on a specific input, वही आजकल चल रहा है, ठीक है। But at the end of the day directly इसमें जंप मत करिएगा। अगर आपको AI में स्पेसिफिकली इंटरेस्टेड है तो मैं हमेशा ये बोलूँगा कि आप स्टार्टिंग से स्टार्ट करिए। So yes, this was it from my side. I hope you like this particular video. I will see you all in the next video. Thank you, take care, bye bye.